Hello friends, welcome to our channel the Flavour Feast. आज पोर्क की बहुत ही एक टेस्टी रेसिपी लेके आए हैं, तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनाया जाता है लाई साग के साथ पोर्क की करी।
तो फ्रेंड्स, ये डिश बहुत ही सिंपल है और बनाना है बहुत ही आसान। ऑलमोस्ट सारे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में ये डिश बहुत ही पॉपुलर है। तो चलिए देखते हैं इसका प्रिपरेशन। मैंने लिया है 500 grams pork, अराउंड 200 ग्राम्स जैसा लाई साग, रफली चॉप कर लिया मैंने। दोस्तों, इसको अलग-अलग नाम से जाना जाता है। इंग्लिश में इसको mustard spinach बोलते हैं, mustard Greens भी बोलते हैं और Chinese mustard leaves भी बोला जाता है। बंगाली में बोला जाता है लाई शाक और असमीज में बोला जाता है Lai Xaak। बंगाली और नॉर्थ ईस्टर्न क्विजिन में इसका बहुत ज़्यादा यूज़ है। नॉर्मली ये एक सीजनल ग्रीन वेजिटेबल है और विंटर के सीज़न में मिलता है। एक प्याज को बारीक काट के ले लिया, 8 से 10 garlic cloves, एक टुकड़ा अदरक 1 इंच साइज जैसा, 4 से 5 हरी मिर्ची आप आपके हिसाब से ले सकते हैं। अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची को हमने बारीक काट के ले लिया यहाँ पे एक कटोरी में। 1 टीस्पून हल्दी powder, 1 teaspoon red chilli powder, स्वाद अनुसार नमक। तो दोस्तों, पोर्क को बहुत अच्छे से क्लीन करने के बाद हम लोग पोर्क को बॉईल कर लेंगे। मैंने यहाँ पे एक कुकर में पोर्क लेके इसमें लगभग 1 कप जैसा पानी ऐड करूँगा। ज़्यादा पानी ऐड करने का ज़रूरत है नहीं। पोर्क का जो लेवल है इतना तक ही बस पानी ऐड कर सकते हैं, उससे काम हो जाएगा अपना। और आधा किलो पोर्क बॉईल करने के लिए मैं यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ लगभग 1 टीस्पून जैसा नमक। हल्का सा नमक ऐड करने से पोर्क बहुत अच्छे से बॉईल भी हो जाएगा और पोर्क पीसेस के अंदर नमक का जो टेस्ट है वो भी जाएगा। अभी हम लोग 5 से 6 हुइसल लगा लेंगे। अगर पोर्क पीसेस के साइज़ बहुत ही बड़ा है तो थोड़ा ज़्यादा लगाना पड़ेगा आपको हुइसल्स। तो कुकर में 5 हुइसल लगाने के बाद मैंने तुरंत प्रेशर को निकाल के पोर्क को निकाल दिया। हुइसल्स के बाद प्रेशर को इसलिए तुरंत रिलीज़ कर दिया क्योंकि अगर बहुत देर तक उसको नेचुरली रिलीज़ करने देंगे प्रेशर तो फैट पीसेस बिखर सकता है। तो बॉयल किया हुआ पोर्क पीसेस को मैंने अलग से एक बॉल में लेके रख दिया और जो पानी है उसको भी रख देंगे, वो बाद में ग्रेवी के लिए काम आएगा। अभी 1 tablespoon mustard oil ले लेते हैं कढ़ाई में। तेल एकदम कम से कम यूज़ करना है क्योंकि पोर्क में ऑलरेडी बहुत फैट है। बहुत लोग एकदम बिना तेल यूज़ करके भी ये डिश बनाते हैं। तो तेल गर्म होने के बाद बारीक कटा हुआ प्याज ऐड कर लेते हैं। प्याज को लगभग 1 मिनट के लिए भून लेते हैं जब तक थोड़ा गोल्डन कलर का ना हो जाए प्याज। अभी बारीक करके काट के रखा हुआ अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची ऐड कर लेते हैं।
अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अभी ऐड करते हैं लाल मिर्ची के पाउडर, हल्दी के पाउडर भी ऐड कर लेते हैं। अभी एक से डेढ़ मिनट के लिए भून लेते हैं मीडियम फ्लेम में, ताकि अदरक और लहसुन का जो रॉ स्मेल है वो चला जाए। अच्छे से भुनना हो गया। अभी ये जो बॉयल किया हुआ Pork पीसेस है ऐड कर लेते हैं। अभी स्टार करते हुए इसको दो से तीन मिनट के लिए हाई फ्लेम में अच्छे से भून लेते हैं। अगर आपको ये डिश बिना तेल से बनाना है तो आपको पहले Pork पीसेस को एक डेढ़ मिनट के लिए अच्छे से भून के उसके बाद ढक के रखेंगे लो फ्लेम में, तो Pork पीसेस का जो फैट पीसेस है वो ऑयल रिलीज़ करना शुरू करेगा। तो जब ऑयल रिलीज़ करना शुरू करेगा तब आप बाकी मसाले डाल के बाकी मसाले को Pork के जो ऑयल है उसी में आप भून सकते हैं। तो अभी हम लोग पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम में पकाएंगे, ढक के रख दिया। तो पाँच मिनट के बाद हम लोग देखते हैं, तो हम लोग देख सकते हैं कि जो फैट पीसेस है धीरे धीरे ऑयल रिलीज़ करना शुरू कर दिया। अभी Pork को बॉयल करने के लिए जो पानी यूज़ किया था उसको हमने अलग करके रखा था, वो पानी ऐड कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कि जो पानी में जो फैट मिला हुआ है बॉयल करने के टाइम में, थोड़ा और पानी ऐड कर देंगे हम लोग। आप अपने हिसाब से पानी ऐड कर सकते हैं, आपको जितना ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से। अभी नमक ऐड करते हैं स्वाद अनुसार और ऐड कर लेते हैं mustard Greens का जो पत्ते हम लोग काट के रखे थे वो सब मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। अभी तो वैसे पत्ते देखने में बहुत ज़्यादा लग रहा है, बट जब बॉयल हो जाएगा तो एकदम ही कम हो जाएगा, आप देख लेना। 12 टू 15 मिनट्स में ये जो mustard Greens है और जो Pork है दोनों ही बॉयल हो जाएगा। तो हम लोग मीडियम फ्लेम में कवर को बंद करके 12 से 15 मिनट के लिए छोड़ देते हैं Pork को पकने के लिए और mustard Greens को पकने के लिए। तो 12 से 15 मिनट के बाद हम लोग ढक्कन खोलते हैं और देखते हैं क्या नज़ारा है। तो दोस्तों हमारा डिश हो गया पक के एकदम तैयार। बहुत अच्छा फ्रेगरेंस आ रहा है डिश से। ये जो Lai Xaak या mustard Greens है Bengal रीजन में और north-eastern रीजन में बहुत ही ईजीली पाया जाता है। तो आप अगर जहाँ रहते हो, अगर उधर mustard Greens मिल रहा है तो आप ज़रूर ये डिश ट्राई करिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। अभी सर्विंग बाउल में ले लेते हैं। इस डिश को आप राइस या रोटी के साथ खा सकते हैं, स्पेशली गर्मा गर्म राइस के साथ खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा। तो दोस्तों अगर आपको ये रेसिपी अच्छा लगा तो please share with your friends and family members और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।